आप सबका स्वागत है, यहां पर कुछ पदार्थ रखे हैं, जिने हम लगबग रोज खाते हैं नेबू, इमली, बेकिंग सोडा, कछ्छा आम, विनेगर, नमक, अनार, शक्कर और पानी क्या आप इन पदार्थों में से समान स्वादवाली पदार्थों की सूची बना सकते हैं? दूसरी शब्दों में हम इन पदार्थों को कितने भिन भिन स्वादों में वर्गिकृत कर सकते हैं हर पदार्थ को चक्खें, चक्कर ये लिखें कि ये किस प्रकार का स्वाद है स्वाद के भिन भिन वर्ग यश्रेणिया बनाकर उनमें इन स्वादों को वर्गिकृत करें टेबल इस प्रकार बनाए स्वाद, खत्ता, कसेला, मीठा, कड़वा, स्वाद ही चुकि हम इन पदार्थों को हमारे खाने में इस्तमाल करते हैं और ये हमें मालूम है इसलिए इन्हें चकना सुरक्षित रहेगा लेकिन आपको हमेशा इस बात का ख्याल रखना है कि आप रसायन प्रयोक्षाला में किसी भी रसायन को अपने अध्यापकों की अनमती के बिना बिल्कुल नहीं चक्खेंगे वास्तों में रसायनों को चकने की या खाने की अनमती नहीं होती है क्योंकि वे विशैले होते हैं और उनमें हमारे स्वास्त के लिए खत्रा भी हो सकता है क्यों अब हम एक के बाद एक इन पदार्थों को पानी में डाले और देखे क्या होता है खटे स्वात से लेकर कसैले स्वात तक के पदार्थ पानी में गुल जाते हैं क्या आप बता सकते हैं कि इन सूची में खटे पदार्थ कौन-कौन से हैं जी हाँ सही कहा आपने उनमें एक विशेश प्रकार के यौगिक होते हैं जिनके कारण वे खटे होते हैं और इन योगिकों को अम्ल कहा जाता है और अम्ल पानी में गुलंशील होते हैं और उनका स्वात खटा और कसैला होता है अन्पदार्थों में जो अम्ल होते हैं उन्हें प्राकृतिक या कार्बनिक अम्ल कहते हैं क्योंकि वे प्राकृतिक रूप से ही उस पदार्थ में होते हैं। चलिए हम थोड़ा सांध्र सार्फुरीक शामल लेते हैं और उसके कुछ बूंदे इस सता पर डालते हैं। क्या हुआ जी हाँ इस्टता жल गई। सांध्र्विक शालगई। यह कुछ आमल प्रकृति से ही तीव्र स्वरूव के आमल होते हैं विद्दाहक या जबालाग रही होते हैं यदि उनका सांधर द्रव्य त्वचा पर गिर जाए तो त्वचा जुलस सकती है और यदि उनका धुआ या वाश्प का हमने श्वसन किया तो वो हमारे सिहत के लिए हानिकारक सिद्ध होता ह इन्हें खनिज आमल कहा जाता है इससे पहले के पाठों में हमने क्षरण के बारे में जाना है आमल प्रकृती से क्षरण कारक होते हैं हमने जाना है कि तनुआमल खनिजों के साथ अभिक्रियागरते हैं अब सोचिए क्या होगा यदि हम सांधर आमल में एकदम से पानी डा तो तनु आमल बनता है, तनु आमल उनसे सम्मंदित तीवर आमल की अपेक्षा कम हानिका रखोते हैं, चलिए अब तक हमने आमलों के बारे में क्या-क्या सीखा ये एक बार दोहराते हैं, बे अन्पदार्थ जो खटे और कसैले स्वात के होते हैं, जैसे नीम्बू, इमली, इनमें सौमी आमल होते हैं, जिनके कारण उनका स्वात खटा होता है, पानी में गुलंशील होते हैं, और प्रकृती में सनक्षा रखोते हैं, खनी आमल जैसे H2SO4, HCl और HNO3 तीवर आमल होते हैं, और प्रकृती से दाहक होते हैं, उन्हें चूना या खाना हानिका रखोता क्योंकि वे तुचा को जुलसा देते हैं चलिए अब हम उन पदार्थों की बात करते हैं जो सवाद में कड़वे होते हैं हम इनका पानी में एक तनूवी लेन बनाएंगे और करते हैं कि क्या होता है जी हां इनका स्वाद कड़वा होता है और स्पर्ष में चिकने होते हैं इन्हें हम क्षारक कहते हैं कड़वा और कसेला स्वाद और चिकना स्पर्ष ये क्षारक की मुख्य विशिश्चताएं हैं ये भी जब सांद्र होते हैं तब तुचा को जुलसा सकते हैं इसके सिवाए क्षारक की रासाइने गुण धर्म अमल से पूर्ण रूप से भिन होते हैं चलिए दोहराते हैं क्षारक पदार्थों का स्वाध कड़वा या कसेला होता है उनका स्पर्ष चिकना होता है क्षारक के गुणधर्म अमलों से पूर्ण रूप से भिन और विरुध होते हैं कुछ क्षारक दाहक होते हैं जैसे sodium hydroxide NaOH, potassium hydroxide KOH कुछ सौम्य क्षारक होते हैं जैसे baking soda आर्थात sodium bicarbonate Na2CO3 सारांच हमने अमल क्षारक पदार्थों के बारे में जाना और उनके गुणधर्मों को भी जाना हमने साव में और तीवर आमल और साव में और तीवर ख्षारकों के बारे में भी जाना चुनौती हमारे रोज मर्रा के खाने में जिन पदार्थों में प्राकृतिक आमल होते हैं उनकी सूची बनाए उनमें कौन से प्राकृति गामल होते हैं ये खोजे